सैमसंग M21 में कैमरा में ब्लर कैसे करें नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का थिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वालो कैमरा ब्लर करने का तरीका ठीक है यहाँ पर दोस्तों आपको दो तरीके तो मिल जाएंगे आ आप दोस्तों इस वीडियो को जरू डेखना मैं आपको शो करके बता हूँ का दोस्तों किस तरीके से आपको जहें आपर सेटिंग करनाया है और कैमरा केसे ब्लर होटे ठीक है आपके जो बेक्राउड्ड है आपके फोटो ज्यूंप भो नहीं होगा ठीक है आपके जो में वो focus mode पर ही रहेगा लेकिन उसका जो background है blur हो जाएगा ठीक है तो यह setting आपको कैसे करना है आज की इस वीडियो पर आपको मैं यही बताने वाला हूँ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करें और bell icon को click करें अगर आप online पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो description पर link मिल जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है अपना camera open कर लेना है ठीक है camera open करके दोस्तों यहाँ पर जो भी main object रहेगा इस तरीके से ठीक है वह जो ही दोस्तों यहाँ पर focus mode पर click करें portrait mode पर लगा दीजिए आपने आपने camera setting को तो आप देख सकते हैं ठीक है background के से blur हो रहा है तो आपको blur कितना यहाँ पर set करना है वह आप set कर सकते हैं ठीक है तो आपका जो यहाँ पर दोस्तों main focus रहेगा वह आपको clearly दिखाए देगा लेकिन वहाँ पर background आप देख सकते हैं बिल्कुल blurry है अभी photo mode select करके देखना वहाँ पर दोस्तों बिल्कुल same ri effect ठीक है पीछे म mode use कर सकते हैं ठीक है तो macro mode भी दोस्तों इसी तरीके से काम करते हैं तो camera blur करने का जो दो तरीके है वह यही है ठीक है और आपको ठाट पटे application भी यहाँ पर site मिल सकते हैं एक बार चलिए हम चेक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों चलिए हम search कर दिया है अमारे play store में अभी दोस्तों आपको यहाँ पर दिख जाएगा camera blur करने का options ठीक है auto blur background तो आप इसको install कर सकते है 4.4 rating इसका है और 10 million plus download और कुछ इस प्रकार से आपका photos निकल के आ जाएगा ठीक है background पे blur तो दोस्तों यहाँ प पर आपको इडबस यह सारे settings follow up करना है उमीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंने होगा thanks for watching